सिर्फ और सिर्फ एक हजार murgi पाल करके आप भी कमा सकते हैं महीने के इकहत्तर हजार रुपये। तो इकहत्तर हजार रुपये कमाने के लिए कितना हमारा लागत आएगा, कितना हमारा मुनाफा आएगा, कितना उसमें चिक्स का क्या रेट जाएगा और क्या उसका जो खाने का कॉस्ट है वो क्या पड़ेगा, मेडिसिन का खर्चा कितना होगा, सब कुछ वीडियो में टोटल बताने वाली हूँ। सो वीडियो पे बने रहे शुरू से लास्ट तक। साथ ही अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, बेल आइकन की घंटी को प्रेस बिल्कुल जरूर से जरूर कीजिएगा, क्योंकि सबसे पहले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप ही को मिले। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत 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 अच्छे हैं और जहां भी हैं अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ बहुत ही ज़्यादा खुश हैं। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि हज़ार murgi पाल करके हमने जो है इस महीना जो है मेरा लॉट हज़ार murgi का निकला है और उसमें मेरा जो प्रॉफिट है वो पूरे इकहत्तर हज़ार रुपये आए हैं। तो उसका मतलब क्या प्रोसेस रहा है, कितना हमने इन्वेस्ट किया था, ये सब आपको बताऊंगी। सो वीडियो छोड़ के नहीं जाइएगा, फुल वॉच कीजिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ, ये रहा पूरा बजट। आप लोगों को शायद से ये उल्टा दिखे, पर ये देखिए ये पूरा बजट है, इस तरफ भी है और इस तरफ भी है। मतलब इस तरफ हमने बजट बनाया था और अभी मैंने इस तरफ अच्छे से लिखा ताकि मैं अच्छे से आप लोगों को समझा पाऊँ एक एक चीज़, कोई भी चीज़ छूटे नहीं। तो मैंने यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने बताया है, मतलब जब मैंने चिक्स लिया था उस टाइम से ये बजट बना हुआ है। हमने एक हज़ार चिक्स लिया था और एक हज़ार चिक्स का जो चिक्स का जो रेट पड़ता पड़ा था उस टाइम पे वो मुझे अट्ठाईस रुपया का पड़ा था। तो आप समझ सकते हैं कि अगर एक चिक्स अट्ठाईस रुपया का आया तो एक हज़ार चिक्स का रेट जो है मुझे पूरे अट्ठाईस हज़ार रुपया का आया था। देखिए ये वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी इसलिए है क्योंकि आ, मुझे पर डे इस टॉपिक पर जो है मुझे बताना पड़ता है, सबको कॉल आते हैं तो सब लोग यही पूछते हैं कि दीदी कितना इन्वेस्ट करें ताकि हमें कितना फ़ायदा होगा। तो इसलिए मैंने सोचा मेरा इस बार का जो आ, अभी जो तत्काल में जो निकला है मैं उसका आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। पिछली बार जो गया था उसका नहीं कर रही हूँ, इस बार अभी तुरंत ही मैंने बेचा हुआ है तो उसी का बता रही हूँ। तो चिक्स का प्राइस मुझे जो है अट्ठाईस हज़ार रुपया पड़ा था एक हज़ार चिक्स का। अब उसमें देखिए जो दवाई होता है वो सबसे मेन होता है और दवाई में एक एंटीबायोटिक आता है जो कि मुझे एक सौ पैंसठ रुपया का पड़ा था। एक हज़ार murgi के लिए एक सौ पैंसठ रुपया का मैंने एंटीबायोटिक दिया था। उसके साथ एक मल मल्टीविटामिन लिया था जो कि पंद्रह सौ का पड़ा था।
वीडियो एकदम ध्यान से सुनिएगा, मैं हर एक चीज़ बताऊंगी, वीडियो को स्किप नहीं करना है। इसमें देखिए एक और एक जो मेडिसिन में आएगा वो है वैक्सीनेशन, जो कि बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो वैक्सीन करना बिल्कुल स्किप नहीं हो सकता है। तो वैक्सीन का टोटल जो है मुझे ग्यारह सौ चालीस रुपया पड़ा है। तीन वैक्सीन का मैं बता रही हूँ, ठीक है। और एक वैक्सीन तो हम लोग करके मतलब अभी तो फ़िलहाल में मैं चिक्स दे भी रही हूँ, जो जो मेरे थ्रू से जो लोग ले रहे हैं, जिसको मतलब होता है ना, बहुत सारे लोग बहुत अलग अलग जगह से लेते हैं, लेकिन एक भरोसेमंद का होना ज़रूरी होता है ना। तो काफ़ी सारे मतलब जिनको नहीं मिल पाती है तो वो हमसे कांटेक्ट करके फिर हमसे भी लेते हैं, तभी मैं चिक्स अवेलेबल करवाती भी हूँ। तो अगर आप लोगों को भी चाहिए तो ज़रूर से ज़रूर हमारे कांटेक्ट नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो तीन वैक्सीन आपको खुद करना होता है, एक वैक्सीन हम मतलब आ, करके देते हैं। तो ये हो गया वैक्सीन का ग्यारह सौ चालीस रुपया। उसके साथ एक है लिवर टॉनिक। लिवर टॉनिक जो है तीन सौ रुपये का आता है। एक कैल्शियम आता है जो कि आठ सौ रुपये का है। तो ये मेडिसिन का खर्चा हो गया। तो यहाँ पे अब बिजली का बिल आता है जो कि फार्म में ज़रूरी है, क्योंकि आप देखिए कोई भी लॉट डालते हैं तो उसमें तीन महीना आपको murgi को रखना होता है। माना कि आप दो महीने से बेचना स्टार्ट कर देते हो, लेकिन फिर भी हम लोग टारगेट तीन महीने का लेके चलते हैं कि हमें तीन महीने तक रखना है। तो हम तीन महीने का बिल जो है पाँच सौ रुपया महीना रखते हैं तो पंद्रह सौ रुपया आ जाता है तीन महीने का बिजली का खर्चा। तो वो ज़रूरी है क्योंकि वो हर लॉट में आपको देना ही पड़ेगा बिजली का बिल। फार्म का खर्चा मैं अलग छोड़ी हूँ, उसमें कुछ ये नहीं है, ड्रिंकर फीडर वो सब छोड़ के मैं बता रही हूँ, जो कि ये जो हर लॉट में जिसका ज़रूरत होता है उसका मैं बता रही हूँ। तो यहाँ पे अब आता है लकड़ी का बुरादा। यहाँ पे आप धान की भूसी भी ले सकते हैं, नहीं मिलता है तो लकड़ी का बुरादा लेना होता है, जो कि आपको हर बैच में चेंज करना पड़ेगा। जैसे कि आपका लॉट निकला तो उस भूसी को भी हटा देना है और आपको नया भूसी डालना है। ध्यान रहे, छोटी छोटी चीज़ों से ही हमसे गलतियां हो जाती है, सो वीडियो ध्यान से सुनिएगा। लकड़ी का बुरादा मुझे पच्चीस सौ का पड़ा था। मैंने देखिए हर एक चीज़ यहाँ पे नोट करके रखी हुई है। अब जो है फीड फीड के बारे में हम बताने जा रहे हैं। यहाँ पे तो हो गया चिक्स का रेट, मेडिसिन का खर्चा, लकड़ी का बुरादा, बिजली का बिल, ये सारा हो गया। और अब बचता है फीड का खर्चा। तो देखिए शुरू में हम देते हैं प्री स्टार्टर फीड में, जो कि एक हज़ार murgi में मैंने चार बोरा दिया था।
प्री स्टार्टर मैंने चार बोरा दिया था तो ये मुझे तेईस सौ पचास रुपया का पड़ा था एक बोरा का। तो प्री स्टार्टर थोड़ा महंगा होता है, ये आप सबको भी पता है। इसके बाद एक आता है स्टार्टर, जो कि मैं स्टार्टर नहीं देती हूँ और मैं किसी को सजेशन देती हूँ तो उनको भी मैं यही कहती हूँ कि स्टार्टर के बदले आप प्री स्टार्टर ही उनको थोड़ा ज़्यादा खिला दो, क्योंकि उसमें क्वालिटी अच्छी होती है। मैंने ग्रोथ देखा है, प्री स्टार्टर का क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। अगर आप स्टार्टर देना चाहे तो यहाँ पे आप प्री स्टार्टर दो बोरा दें और स्टार्टर दो बोरा दें, लेकिन मैंने यहाँ पे स्टार्टर नहीं दिया है, इसलिए मैंने प्री स्टार्टर चार बोरा दिया है। तो ये तेईस सौ पचास का मुझे पड़ा है, तो टोटल ये मुझे नौ हज़ार चार सौ का पड़ा था, चार बैग। अब प्री स्टार्टर के बाद सीधा हम ग्रोवर पर आते हैं, जो कि पंद्रह सौ रुपया एक बैग का पड़ता है और ये ना हमको छप्पन बैग टोटल खिलाना है। देखिए एक हज़ार मुर्गी में ना आपको टोटल फीड साठ बोरा देना है, तो साठ बोरा में चार बोरा हमने प्री स्टार्टर दे दिया है। अब हम यहाँ पे ग्रोवर दे रहे हैं, तो ग्रोवर हमें छप्पन बोरा देना है। तो एक बोरा का कीमत जो है वो पंद्रह सौ रुपया का है, तो छप्पन बोरा का यहाँ पे आपका टोटल जो है चौरासी हज़ार रुपये होता है। तो अब टोटल खर्चा यहाँ पे देखिए, ये चिक्स का, मेडिसिन का, बिजली का बिल, लकड़ी का बुरादा और फीड का खर्चा, ये टोटल मिला के यहाँ पे जो है एक लाख उनतीस हज़ार तीन सौ पाँच रुपये होता है। यहाँ पे देखिए टोटल खर्चा हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, शायद से ये आपको उल्टा दिखेगा क्योंकि कैमरा की वजह से दिखता है। अब एक लाख उनतीस हज़ार तीन सौ पाँच रुपया तो हमारा इन्वेस्ट में गया, एक हज़ार मुर्गी में इतना इन्वेस्ट होता है। और ये समय समय की बात है क्योंकि चिक्स का जो रेट है वो ऊपर नीचे होते रहता है और जो मतलब बेचने का जब टाइम आता है उस टाइम पे भी ऊपर नीचे रेट होते रहता है। अब हम बात करेंगे कि इसको बेच करके हमें कितना मिला। बेचने का अलग अलग तरीका है, वो सब तो हम वीडियो में बताते ही हैं। तो हम कोशिश करते हैं कि हम होलसेल को ना दे, खुद से सेल करने की बहुत कोशिश करते हैं और हमने किया भी है, क्योंकि हाल ही में जो रेट रहा था आप सभी को पता है कि सावन भादर का महीना जो होता है उस टाइम पे मुर्गा मुर्गी का रेट काफ़ी गिर जाता है। मार्केट में कोई भी मीट मछली नहीं खाता है उस टाइम पे, सब लोग पालते हैं। और भादर के महीने में एक पूजा होता है, मनसा पूजा कह के होता है, ये हमारे तरफ होता है, पता नहीं आप लोगों की तरफ होता है कि नहीं। तो उस टाइम पे ना ये बतख और बकरा का जो रेट है वो काफ़ी हद तक ऊपर हो जाता है और मुर्गा मुर्गी का रेट नीचे हो जाता है। तो अभी भी शायद से उतना मतलब जिस तरह मिलना चाहिए ना उतना नहीं मिला है, लेकिन कोई बात नहीं, फिर भी ठीक ही है। तो क्योंकि हमने खुद से बेचा है इस वजह से हमें उतना ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ है।
अब हम आपको बताते हैं कि ब्रूडिंग से लेके बेचने तक का जो कुल प्रोसेस था वो तो हमने आपको बता दिया कि कितना मतलब ये हुआ था। अच्छा, एक चीज़ और मैं आपको ज़रूर बताना चाहती हूँ कि ब्रूडिंग से लेके बेचने तक में कुल मॉडलिटी भी होती है। आप चाहे कितना भी अच्छे सक्सेस फार्मर क्यों ना हो, लेकिन फिर भी आप चौबीसों घंटा उस पर नज़र गड़ाए नहीं रह सकते हैं। और क्या होता है कि क्वांटिटी ज़्यादा रहती है तो वो लोग भीड़ लगा लेते हैं, भागा दौड़ी भागा दौड़ी में एक आध murgi दब जाती है और उसके कारण उसकी मॉर्टेलिटी हो जाती है। तो एक हज़ार में ना मेरा चौबीस गो चिक्स का जो है मॉर्टेलिटी हुआ था बड़े होने तक में। मैं एकदम रियलिटी बता रही हूँ, मेरा चौबीस गो murgi मर गया था। उसमें मुझे बताने में कोई ये नहीं हो रहा है, क्योंकि आप लोग सोचोगे कि मतलब इतना ज़्यादा सबको बताती है और ख़ुद के फार्म में भी मॉर्टेलिटी होती है, तो होती है, ये सभी के साथ होगा, मेरे साथ ही नहीं। आप कितने ही अच्छे सक्सेस फार्मर क्यों ना हो, लेकिन होती है। कई चिक्स बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते हैं तो उसको थोड़ा सा अलग से ध्यान देना पड़ता है और हम लोगों का मतलब नहीं दे पाते हैं तो उन सब का मतलब ऐसा हो जाता है। तो चलिए चौबीस को मर गया। अब हम देखते हैं कि हमको कितना में हम इसको बेचे हैं। देखिए, जितना बार हम बेचे हैं उतना बार हम नोट करके रखे हैं। तो पहले हमने जो है एक महीने से ही बेचना स्टार्ट कर दिया था। एक महीने से आप कैसे बेच सकते हैं, मैंने एक मुर्गा एक murgi का जोड़ा बेचा हुआ था उस टाइम पे। तो मैंने एक murgi एक मुर्गा का जोड़ा सबको देती थी ताकि वो लोग अपने अपने घर में जैसे पालते हैं ना उस तरीके से। तो उनतीस दिन से लेकर के बयालीस दिन तक का मैंने बेचा था पहले में शुरू में, तो वो मैंने दो सौ अठारह murgi बेची थी, जिसका कुल मुझे तीन सौ रुपया जोड़ी पड़ा था। मतलब एक मैंने डेढ़ सौ डेढ़ सौ, ये मत बोलिएगा कि छोटे murgi है तो कौन देगा इतना पैसा। छोटे साइज के murgi को आप अगर जोड़े में बेचो तो ज़्यादा मिलता है, और गांव घर में तो मिलता ही है क्योंकि सब लोग अंडे के लिए पालने के लिए ले लेते हैं। तो ये मुझे तीन सौ रुपया जोड़ी पड़ा था, जिससे कुल जो है मुझे बत्तीस हज़ार सात सौ रुपये मिले थे। दो सौ अठारह मुर्गा murgi मैंने बेचा था, उसमें मेरा जो है बत्तीस हज़ार सात सौ रुपये पहले मिले, जिसमें उनतीस दिन से लेके बयालीस दिन का बच्चा था। अब बात आती है कि मैंने दूसरा मतलब बयालीस दिन के बाद से मैंने रेट मतलब उसको चेंज किया, तो उसके बाद मैंने पैंतालीस दिन से लेकर के पैंसठ दिन तक के बच्चे को मैंने जब बेचा था तो उस टाइम पे देखिए टोटल मैंने तीन सौ सत्रह मुर्गा murgi बेचा था, जिसमें मैंने चार सौ रुपया जोड़ा बेचा था। पहले तो मैंने तीन सौ रुपया जोड़ा बेचा था, लेकिन इस बार मैंने थोड़ा सा रेट को बढ़ाया था और चार सौ रुपया जोड़ा कर दिया था। एक murgi मुझे दो सौ का पड़ा।
तो इसमें कुल जो मेरा ये आया था, जिसमें 317 murgi का मुझे तिरसठ हजार चार सौ रुपये मिले थे। देखिए ये सब धीरे धीरे करके खर्चे भी होते हैं, इसलिए लिख के रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि आपको पता चले बाद में कि आखिर कितना हुआ था। क्योंकि खर्चे हो जाने के बाद कई बार क्या होता है कि याद ही नहीं आता है कि हमने कहाँ कहाँ खर्च किया है। इसलिए लिख के रखना बहुत ज़रूरी है, आप लोग भी ये ज़रूर कीजिएगा। अब जो तीसरा बार मैंने बेचा था वो बिरासी गो मुर्गा मैंने ढाई सौ रुपया पीस बेचा था। यहाँ पे सिर्फ मैंने मुर्गा बेचा था उस टाइम पे, जो मुर्गा होता है उसको छांट के मैंने बेचा था। तो उस टाइम पे देखिए मेरा बीस हजार पाँच सौ रुपये का मुर्गा बिका था। तो ये मैंने तीन बार बेचा। उसके बाद देखिए बाकी बचे हुए तीन सौ साठ murgi थी, जिसको मैंने नब्बे दिन के बाद बेचा, मतलब नब्बे दिन पार करके एक दो दिन हुआ था, मतलब तीन महीना के एक दो दिन हुआ था। उस टाइम पे मैंने बाकी murgi जितना मेरा बचा था वो सब टोटल मैंने होलसेल को दे दिया था। देखिए पहले मैंने बहुत ज़्यादा खुद से बेचा है और गांव घर में मेरा बहुत इजीली बिकता है। और उसके बाद जो मेरा, जैसे कि मैं हमेशा ही कहती हूँ कि तीन महीना के बाद रखना उचित नहीं है, उसमें फ़ायदा नहीं होता है। तीन महीना तक का ही कॉस्ट लेकर के हम चलते हैं। तो जैसे ही मेरा तीन महीना पार कर गया, एक दो दिन हुआ था, उसी टाइम पे मैंने होलसेल को बाकी के जितने बचे थे वो मैंने सब दे दिए हैं। उसमें देखिए मेरा कितना था, तीन सौ साठ murgi थी। मेरा टोटल जो है चार क्विंटल तीस केजी का वजन आया था। जो बचा हुआ था उसका वजन बता रही हूँ कि चार क्विंटल तीस केजी का वजन आया था, जिसमें एक सौ पंचानवे रुपया किलो मुझे मिला। दो सौ रुपया किलो भी मुझे नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? क्योंकि मुर्गे तो सारे छंट चुके थे, सारी मुर्गियाँ बची थी, उसके ऊपर से मार्केट में अभी जो है थोड़ा सा रेट डाउन चल रहा था, तो इस वजह से जो है हमें एक सौ पंचानवे रुपया मिला था पर केजी का। तो यहाँ पे मेरा जो है चार क्विंटल तीस केजी का टोटल होता है तिरासी हजार आठ सौ पचास रुपये। तो ये सब मिला करके मैंने यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, पहले बार जब हमने बेचा था उस समय हमने बत्तीस हजार सात सौ का बेचा, फिर हमने तिरसठ हजार चार सौ का बेचा, फिर हमने बीस हजार पाँच सौ का बेचा और लास्ट में हमने जो होलसेल को दिया वो मेरा तिरासी हजार आठ सौ पचास का बिका। तो अब जो है मेरा टोटल मिला करके दो लाख दो लाख चार सौ पचास रुपया होता है। दो लाख चार सौ पचास रुपया मेरा टोटल जो उनमें से मिला है मुझे वो हुआ। अभी इनमें से जो मेरा इन्वेस्ट गया है उन, उनको देखते हैं। तो इन्वेस्ट हमने कितना किया था, एक लाख उनतीस हजार तीन सौ पाँच रुपये। तो अब आप दो लाख चार सौ पचास रुपये से एक लाख उनतीस हजार तीन सौ पाँच रुपया को माइनस कर दो, यहाँ पे मेरा टोटल बचता है इकहत्तर हजार एक सौ पैंतालीस रुपया। यही था मेरा एक हजार का टोटल जो इन्वेस्ट भी और फ़ायदा भी। तो आप सबने देखा कि अभी जो है मार्केट इतना गिरा हुआ था, इसके बावजूद भी मुझे इकहत्तर हजार एक सौ पैंतालीस रुपया का फ़ायदा हुआ है, जो कि समझिए अच्छा ही है। माना कि मुझे तीन महीना लगा, लेकिन अच्छा मुनाफा मिला है, बहुत कम भी नहीं है, मुझे कोई अफसोस नहीं है। समय समय की बात है, किसी बार बहुत ज़्यादा भी होता है, किसी बार थोड़ा सा कम भी होता है, बिजनेस में ऊपर नीचे चलते रहता है। तो आई होप कि आप सबको पसंद भी आई है, समझ में भी आई है। वीडियो अच्छी लगी हो तो फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा, साथ ही एक प्यारा सा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा और आप लोग आगे जो है करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। अगर आप लोग चिक्स लेना चाहें तो आप लोग हमारे डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, तो ज़रूर कॉल कीजिएगा। इसी के साथ आप सभी से विदा लेते हैं, मिलते हैं आप सबको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सब अच्छे रहे, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।